नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार Infoshiksha Channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम मार्च महीने के पांच महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आइए पहले पॉइंट पे हम चर्चा करते हैं कि आरबीआई गवर्नर शशिकांत शक्तिकांत दास। अब शक्तिकांत दास जो है चर्चा में क्यों रहे हैं? आरबीआई governor, Reserve Bank of India. तो इन्हें केंद्रीय बैंकिंग पुरस्कार 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया। किससे? गवर्नर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया। The international economic research journal central banking द्वारा इस पुरस्कार का आयोजन किया गया। तो किसके द्वारा, ये नाम याद रखिएगा, और गवर्नर ऑफ द ईयर। तो दोस्तों रघुराम राजन इससे पहले इस सम, पुरस्कार से सम्मानित किए जा चुके हैं। आइए सेकंड पॉइंट पे चर्चा करते हैं दोस्तों। दुनिया के 100 सबसे अच्छे एयरपोर्ट की लिस्ट जारी की जा चुकी है दोस्तों, यानी कि सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट की लिस्ट। यह list British consultancy Skytrax द्वारा जारी की जाती है। तो किसके द्वारा? ब्रिटिश कंसल्टेंसी स्काई ट्रैक्स। तो इस संस्था का नाम है जो ये लिस्ट जारी करती है। अब दोस्तों इसमें पहले नंबर पे कौन सा एयरपोर्ट है? सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट पहले स्थान पे बना हुआ है। हमद अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कतर, ये सेकंड नंबर पे है। हानेदा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जापान का, ये तीसरे नंबर पे है। इंचियोन अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट दक्षिण कोरिया का है, ये चौथे स्थान पे है। अब यहाँ चार स्थानों की सूची मैंने दी हुई है। तो पहला तो आपको याद हो जाना चाहिए जो एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण रूप से पूछा जा सकता है। तो अब भारत का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट 36वें स्थान पे है। तो भारत का ये मान सकते हैं कि 35 एयरपोर्ट तक भारत के जो है लिस्ट में नाम नहीं है। तो 36वें स्थान पे भारत का जो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो दिल्ली में है, इसका स्थान मिला हुआ है। आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे जो है चर्चा करते हैं। प्रथम सीडीएस यानी chief of defence staff general Bipin Rawat, ठीक है, इनकी याद में पुरस्कार की घोषणा की गई है। इस घोष इसकी घोषणा इंडियन नेवी ने किया। पुरस्कार नौसेना अध्यक्ष एडमिरल आर हरि कुमार द्वारा प्रदान किया गया। प्रथम पुरस्कार योग्यता क्रम में प्रथम स्थान पर रहने वाली महिला अग, अग्निवीर प्रशिक्षु को दिया गया। द्वितीय पुरस्कार गोवा के नेवल वार कॉलेज में, कौन सा कॉलेज का नाम है? नेवल वार कॉलेज, कहाँ का? गोवा का।
Higher command force, naval higher command force कर रहे मोस्ट स्पिरिटेड ऑफिसर को दिया गया। तो आइए दोस्तों इसी के साथ नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक क्यों दोस्तों चर्चा में रहा है? इस बैंक ने मुंबई इंडियंस के साथ ऑफिशियल बैंकिंग पार्टनर के रूप में तीन साल का समझौता किया है दोस्तों। आईपीएल यानी कि युवाओं का सबसे पसंदीदा खेल। तो आइए नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं दोस्तों, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज, तो सबसे कम विकसित देशों की सूची। यह सूची उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा बनाई गई थी और इसमें कुल छियालीस देश शामिल हैं। इसकी स्थापना दुनिया के उद्देश्य क्या है इसका? इसकी स्थापना दुनिया के सबसे गरीब और कमजोर देशों की पहचान करके उनका समर्थन करने के उद्देश्य से की गई थी। तेरह दिसंबर 2023 से भूटान को इस सूची से बाहर कर दिया जाएगा, यानी कि भारत, भूटान भी उसी सूची में शामिल है छियालीस देशों की सूची में, और इसको तेरह दिसंबर 2023 से बाहर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो आपका जो है सजेशन है उसको आप कमेंट के द्वारा बताइएगा, उसमें हम संशोधन करेंगे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा हम मिलते हैं।